इस इस इम्रान एंड विल्कम तो माई यूट्यूब चैनल आज मैं आपसे बात करने वाला हूं पोको के बारे में इन्ड फोडस यूओ डॉन ओकी इंडीपेंडटन ब्रैंड हो चुका है यानि कि आप वह पोको अपना खुद का काम क्शुद करेगा अपने पैरेंट कंपणी शायो मीड अपनी से नहीं नहीं करवाएगा थे अब और इक इस अपने पेंडिपेंडेंटन ब्रैंड हो चुक अभी के टाइम पे है बिकाउज इसके से बहुत यह एच्छी है फिस टीर पर जो प्राइब definitely जबर्दस इंड अभी के टाइम पे जो प्राइज और बहुत ही अच्छी है अभी टाइम वी पोगो एफ़न एक वैल्युफर मनी स्मार्ट पॉन कहलाता है वंगाईज जब यह लाउंच वाद 2018 में अभी के टाइम पर 2020 में अराउंद देर साल हो गए और पोगो ने अभी कोई भी अपना नया स्मार्टफोन लाउंच नहीं किया है 2019 ने बहुत सारी लीक्स एंड रिमर्स थी कि Poco F2 आ रहा है या फिर बहुत सारे ऐसे रिमर्स थे बट कोई भी रिमर्स सही नहीं था एंड गाइस देर साल बाद आप Poco अपना नया स्मार्टफोन को टीस कर रहा है बट यहां पर एक डाउड भी है आप जानते हुए कि कुछ दिनों पहले चाइना में रेड्मी के थरी लॉंच फार्ट कशेद को प्रोसेतर देखने को देखने को बात यह हो रही थि कि जो के थरी फोर्ट्व कर वाला स्मार्टफोन पोको एक्सटू की पिक्चर को टीज किया है एंड उन पिक्चर को देखने के बाद यह साफ पता चलता है कि यह कोई और स्मार्टफोन नहीं यह Redmi K30 है उसी को रिप्राइंड करके वो एडिया में लॉंच करने वाले है अब आप बनाएगे क्या आपको यह बात अच्छी लॉंच करता है तो यहां पर उसका बहुत अच्छा कॉंपेडिटर है रियल्मी एक्सटू अगर मैं बात करूं रियल्मी एक्सटू की तो रियल्मी एक्सटू आपको 17,000 रुपीज के अंदर देखने को मिल जाता है अगर पोको जाना जाता है अपने कम प्राइज एंड ह अगर उस स्मार्टफोन को यानि कि अगर वो रेड्मी के थर्टी को रिब्रैंड करके इडिया में लॉंच करने वाला है और रियल्मी एक्सटू से कम होनी चाहिए अब हाँ मैं बहुत अच्छी टक्कर दे सकता है रेड्मी के थर्टी यानि कि Poco X2 को यहां यहां में मुझे इतना शर्ली बात नहीं करना चाहिए कि अभी तक Poco X2 लांच नहीं हुआ है अभी भी हमें 100% confirmation नहीं है कि क्या Redmi K30 की Poco X2 होगा या फिर नहीं अगर Poco Redmi K30 कोई अपना tag दे के इंडिया में लांच करता है यानि कि Poco X2 के नाम से लांच करता है तो मेरे हिसाब से pricing कम होनी चाहिए because Poco है and Poco जाना जाता है अपनी कम pricing से तो अगर 15,000 या फिर 17,000 से भी अंदर अंदर अगर यह smartphone लांच होता है because जो time था देवर साल का वो काफी जाता था and एक नया smartphone Poco launch कर सकता था and बात ये भी हो रही है कि जो Poco F2 होने वाला है वो around 2-3 महिने के बाद launch होने वाला है and देखते है कि वो smartphone क्या होता है क्या वो भी कोई Redmi का rebranded version चाइना में जो launch होता है उसी को rebrand करके इंडिया में लाता है या फिर कोई एक नया device Poco F2 नाम से इंडिया में launch होने माता है so guys आपका क्या-क्याल है क्या Redmi K30 इंडिया में Poco X2 की नाम से launch होना चाहिए या फिर नहीं and आप मुझे नीचे comment करके बताए because बहुत सारे survey हुए and बहुत सारे लोगों ने यही क्या है कि हमें rebrand name से कोई मतलब नहीं चाहे वो Poco कोई भी smartphone को rebrand करके इंडिया में launch करें हमें मतलब है तो price से spec से अच्छी value हमें मिलनी चाहिए and मेरी साब से यह बात भी बहुत ही सही है because अगर हमें अच्छी value मिलते हैं तो वो काफी जदा अच्छी बात होती है and चाहे वो rebranded version हो या फिर कोई Poco का अपना कोई smartphone हो so guys आप मुझे नीची comment करके बताएए क्या आपके क्या thoughts है आप मुझे वो नीची comment करके ज़रूर बता है so guys अगर आपको ये वाला वीडियो थोड़ा सभी अच्छा लगा हो so इसे like जरूर करें and especially मैं भी इस smartphone के wait कर रहा हूँ and अगर ये अच्छी price में launch होता है so definitely मैं भी smartphone को purchase करने वाला हूँ and guys अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आया and मुझे इस पतले आत्मी को पहली बर बोलते हुए देख रहे है वीडियो में so जो नीचो subscribe वाला बटन है उसको दबा दीजिए and उससे क्या होगा कि मुझे थोड़ी से motivation फिल होगी and next वीडियो में मेरा और मन करेगा so आप नीचे वाला जो बटन है subscribe का उसे जरूर दबाया है and host अगे तो बेल वाला इकन को भी प्रेस कर दे ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अप्लोड करूँ so आपको उसकी notification सबसे पहले मिल सके या फिर बाद में भी आप देख सकते कोई दिकत नहीं है आप बाद में भी देख सकते हैं मेरे चैनल पर जाके बट सब्सक्राइब करते भी जाए so आपसे नेक्ट वीडियो में कुछ ऐसे इंटरस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बाद